नमस्कार साथियों, मैं satish mehra, आप देख रहे हैं Arth Parkash TV। तो साथियों, आज पूरे नेशनल मीडिया पर और मेन स्ट्रीम के मीडिया पर, यहाँ तक कि social media पर कुमारी सैलजा का कांग्रेस चुनाव प्रचार से दूर रहना और अभी तक चुनाव प्रचार में उनका पदार्पण न होना, ये बहुत बड़ा एक मुद्दा बना हुआ है। और इसी को लेकर कांग्रेस पार्टी की लगातार चिंताएं बढ़ रही हैं। दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी में क्यूरियोसिटी पैदा हुई है और एक उत्सुकता बनी हुई है। भारतीय जनता पार्टी के नेता लगातार कुमारी सैलजा को अपनी पार्टी में निमंत्रण दे रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने यहाँ तक कहा है कि भारतीय जनता पार्टी के दरवाजे बहन सैलजा के लिए खुले हैं और कुमारी सैलजा के जो शान में भारतीय जनता पार्टी के नेता कसीदे कर रहे हैं, उसे लगता है बहुत स्नेह और सम्मान उनको भारतीय जनता पार्टी के नेता दे रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के नेता इस चुनाव प्रचार में अपनी पार्टी का, अपनी सरकार की उपलब्धियों का बखान न करके सिर्फ और सिर्फ इसी आस में बैठे हैं कि कुमारी सैलजा कांग्रेस पार्टी छोड़े और उनकी पार्टी को ज्वाइन करे। ऐसे में उनको चुनाव में फ़ायदा हो सकता है, उनकी इस चुनाव में नैया पार हो सकती है। इसी सारे सभी नेताओं के बयान आ रहे हैं और सभी नेता जो आ, कुमारी सैलजा की जो सम्मान में कसीदे गढ़ रहे हैं, उनसे ऐसा लगता है कि सिर्फ और सिर्फ भाजपा को चुनाव जिताने के लिए सैलजा का के सहारे की ज़रूरत है। दूसरी ओर साथियों, कुमारी सैलजा का आज जो बयान आया है, उन्होंने कहा है कि सैलजा की रगों में कांग्रेस पार्टी का खून है और जिस प्रकार से उनके पिता चौधरी दलबीर सिंह तिरंगे में लिपट कर गए थे, उसी प्रकार से वो भी तिरंगे में लिपट कर जाएंगी। तो ऐसे में लगता है कि कुमारी सैलजा कांग्रेस छोड़ने वाली नहीं है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी का अब क्या होगा, भारतीय जनता पार्टी अब चुनाव प्रचार में सैलजा के बारे में क्या कह पाएंगी, ये तो उनके जो वरिष्ठ नेता हैं, जो उनके स्टार प्रचारक हैं, वही बता पाएंगे। जैसा कि सभी को पता है, कांग्रेस पार्टी के जो टिकट वितरण था उसमें सैलजा के कद के अनुसार सैलजा को टिकटें नहीं मिल पाई और इसी को लेकर सैलजा ने चुनाव प्रचार में दूरी बनाए हुई है और लगातार जैसे मैंने बताया कि कांग्रेस की चिंताएं बढ़ रही हैं, तो उन चिंताओं को दूर करने के लिए कांग्रेस पार्टी के जो नेता हैं, बड़े नेता हैं, लगातार सैलजा से संपर्क में हैं। चाहे हम राहुल गांधी जी की बात करें, चाहे प्रियंका गांधी की बात करें, चाहे के सी वेणुगोपाल हैं जो कांग्रेस पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हैं, उनकी बात है। लगातार कांग्रेस जो कांग्रेस पार्टी के जो नेता हैं कुमारी सैलजा से संपर्क बनाए हुए हैं। तो ऐसे में देखने वाली बात यह है कि कुमारी सैलजा कब तक चुनाव प्रचार में उतरती हैं। और यहाँ तक पता चला है कि जो हरियाणा की जो अनुसूचित जाति की विभिन्न संगठन है, सभाएं हैं, चाहे अंबेडकर सभाओं के प्रतिनिधि हों, चाहे रविदास सभाओं के प्रतिनिधि हों, लगातार सैलजा से संपर्क में हैं और उनके पास जा रहे हैं दिल्ली, उनके निवास पर उनसे मुलाकात कर रहे हैं। और उन वो जो प्रतिनिधि हैं, सारे के सारे जो पदाधिकारी हैं सभाओं के, उनका सैलजा की को यही कहना है कि बहन जी आगे क्या आदेश है। तो अभी पता चला कि कुमारी सैलजा ने उनको एक ही बात कही है कि अभी संयम बरतें और अभी किसी तरह का किसी तरह की किसी के खिलाफ बयानबाजी न करें। तो उन्होंने ये देखने वाली बात है कि शायद एक दो दिन के लिए उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं को, अपने जो सामाजिक संगठन है उनको रोके रोका हुआ है। तो आज जो सैलजा जी का जो बयान आया है, उन्होंने कहा है कि सैलजा की रगों में कांग्रेस का खून है। इससे लगता है कि कहीं ना कहीं सैलजा बहुत जल्दी चुनाव प्रचार में उतरने वाली हैं। दूसरी ओर अखबारों से और विभिन्न जो खबरें खबरों के सूत्र हैं उनसे पता चला है कि रणदीप सिंह सुरजेवाला ने यह कहा है कि कुमारी सैलजा आगामी 26 सितंबर को नरवाना में सतबीर दबलैन के समर्थन में चुनाव प्रचार के लिए आएंगी। ये गौरतलब है कि सतबीर दबलैन जो कांग्रेस पार्टी से चुनाव लड़ रहे हैं, उनको रणदीप सुरजेवाला ने टिकट दिलवाई है और रणदीप सिंह सुरजेवाला कभी भी ये नहीं चाहेंगे कि सैलजा चुनाव से दूर रहें। सैलजा चुनाव में आएंगी नहीं आएंगी ये तो आने वाला समय बताएगा, यानी एक दो दिन में ही पता चल पाएगा। लेकिन ऐसे में दोनों पार्टियों में, एक पार्टी में जो चिंता बढ़ बढ़ रही है, दूसरी भारतीय जनता पार्टी में क्यूरियोसिटी बनी बन रही है। तो अगर कुमारी सैलजा चुनाव मैदान में उतरती हैं, शीघ्र आती हैं, तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं, जैसे उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के दरवाजे सैलजा के लिए खोल दिए थे, ऐसा स्नेह बरसाया जा रहा था, ऐसा सम्मान दिया जा रहा है, क्या चुनाव प्रचार में उतरने के बाद जो भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं उनको इतना सम्मान और स्नेह दे पाएंगे, ये देखने वाली बात होगी।